Code M Alt Balaji पर स्ट्रीम हुई यह क्राइम ड्रामा सीरीज है, directed by Akshay Chaubey. Code M में दो सीजन रिलीज हो चुके हैं और सेकंड सीजन को वूट सिलेक्ट पर स्ट्रीम किया गया है। अब बात करते हैं बिना कुछ स्पॉइल करे code m इस शो के रिव्यू के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें, जिससे आपको मेरे फ्यूचर वीडियोज के नोटिफिकेशन मिल सके। शो जोधपुर में सेट है। तीन आर्मी ऑफिसर्स दो मिलिटेंट का एनकाउंटर करते हैं, जिसमें से एक आर्मी ऑफिसर की शूट आउट में मौत हो जाती है। उन मिलिटेंट्स के परिवारीजनों का कहना है कि यह एक फेक एनकाउंटर था जिसमें उन दो मासूम लड़कों को मार दिया गया। ऊपर से प्रेशर आता है इस केस की जांच करने के लिए और इस काम को सौंपा जाता है मेजर मोनिका मेहरा को। इन्वेस्टिगेशन के दौरान मोनिका को पता चलता है कि यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। ये केस जितना सीधा लगता है दरअसल ये उतना सिंपल है नहीं। इसके बाद शो में जो कुछ भी होता है वो तो आप खुद ही देख पाएंगे, जिसके आठ एपिसोड्स की लेंथ बीस से पच्चीस मिनट के बीच है। यहाँ लीड रोल में हमें jennifer winget के साथ साथ तरुण विरवानी भी देखने को मिलते हैं और इन दोनों के साथ साथ शो के अन्य एक्टर्स का भी काम अच्छा है। हालांकि ग्रेट तो नहीं कह सकते, बट यहाँ सभी ने अपने अपने किरदार को काफी अच्छे से प्ले किया है और jennifer winget का काम मुझे काफी पसंद आया, जो हमें इम्प्रेस करने में भी कामयाब होती हैं। कैरेक्टर्स को यहाँ काफी अच्छे से एस्टेब्लिश किया गया है, जिनके साथ हम कनेक्ट भी कर लेते हैं और यहाँ एक्टर्स के फेस एक्सप्रेशन देखने में अच्छे लगते हैं। सीरीज का स्क्रीन प्ले अच्छा है। हालांकि शो हमें अपने पहले सीन से ही पूरी तरह से हुक तो नहीं कर पाता, लेकिन ये जैसे जैसे प्रोग्रेस करता जाता है ये हमें धीरे धीरे काफी हद तक हुक कर लेता है। और मैंने आज इस शो को बिंज वॉच किया। हम इस शो में बहुत इजीली इन्वेस्ट हो जाते हैं और ये शो स्टार्ट से ही काफी इंटरेस्टिंग और ग्रिपिंग है, जो हमें आगे चलकर थोड़ा थोड़ा एक्साइट भी करता है। लेकिन ये कोई परफेक्ट शो नहीं है, इसमें भी काफी कुछ कमियां हैं। यहाँ सेकंड एपिसोड में एक मिनट चालीस सेकंड पर जो कुछ भी हुआ वहाँ मुझे उस कैरेक्टर पर संदेह हुआ और जब मोनिका इन दोनों ऑफिसर्स के ट्रांसफर को लेकर जो भी डिस्कशन करती है तब मुझे इन दोनों कैरेक्टर्स पर शक हुआ और मैंने पहले ही गेस कर लिया था कि असल में ये दोनों कैरेक्टर्स कौन हैं और ये वही निकलते हैं। और जब मुझे ये क्लियर हो गया तब यहाँ इस केस में जो कुछ भी हुआ मैं वो सब समझ गया था। डायरेक्टर्स के रिवील करने से पहले ही इस शो को पूरी तरह से हम प्रेडिक्ट कर लेते हैं। इस शो में कुछ अच्छे ट्विस्ट और टर्न्स हो सकते थे, क्योंकि मैंने यहाँ सब कुछ गेस कर लिया था तो मेरे लिए यहाँ किसी भी तरह का कोई भी ट्विस्ट और टर्न नहीं बचा। हालांकि शो हमें ज्यादा बॉदर नहीं कर पाता, इसकी लेंथ छोटी है जो ज्यादा फील नहीं होती और मुझे ये शो ज्यादा स्लो भी फील नहीं हुआ। एक एक करके इसके सारे एपिसोड्स निकलते चले गए और मुझे पता भी नहीं चला। ये शो हमें कुछ भी बहुत ज्यादा ऑफर नहीं कर पाता। पहली चीज तो ये कि इसका प्लॉट कोई नया नहीं है और यहाँ सिर्फ इन्वेस्टिगेशन होती है एक मिस्ट्री को सुलझाने के लिए, और जब हम उसे पहले ही गेस कर लें तो फिर यहाँ कुछ भी बचता ही नहीं। शो की राइटिंग काफी हद तक अच्छी है, ये हमें धीरे धीरे पूरी तरह से ग्रिप कर लेता है और इस शो को एक बार में पूरा देखने में हमें जरा भी परेशानी नहीं होती। एक्चुअली मुझे इस शो से ज्यादा उम्मीदें भी नहीं थी, तो यहाँ जो कुछ भी कमियां थी एक तरीके से मैंने उन्हें इग्नोर ही किया क्योंकि मुझे ये शो देखकर रिव्यू करना था और सिर्फ इसीलिए मैंने इसे देखा। स्क्रिप्ट राइटिंग पर यहाँ काफी ज्यादा ध्यान दिया जाना चाहिए था। जैसा कि मैंने कहा, ये हमें ज्यादा कुछ ऑफर नहीं कर पाता। शो के डायलॉग ठीक है और यहाँ हमें कुछ एक फाइट सीक्वेंस देखने को मिलते हैं जो कि ना के बराबर हैं और वो एवरेज लगते हैं। शो का बैकग्राउंड स्कोर सुनने में ठीक लगता है और साउंड डिजाइनिंग भी ठीक ही है। कॉन्सेप्ट ज्यादा अच्छा है नहीं और एग्जीक्यूशन ज्यादा अच्छा नहीं कहा जा सकता। सिनेमेटोग्राफी ठीक है, विजुअली शो ठीक ठाक लगता है, एडिटर का काम अच्छा है। इस शो को ज्यादा नहीं खींचा गया, ये चीज मुझे अच्छी लगी और कम लेंथ इसका एक पॉजिटिव पॉइंट है। और पेसिंग वाइज शो मुझे ज्यादा स्लो फील नहीं हुआ और ये हमें बोर भी नहीं कर पाता। डायरेक्टर का काम कमजोर है, वो यहाँ कुछ भी अच्छे से संभाल नहीं पाते। यहाँ सब कुछ प्रेडिक्टेबल है, हालांकि वो हमें आसानी से अपने साथ कनेक्ट कर लेते हैं। ओवरऑल ये शो एवरेज है जो मुझे तो बहुत ज्यादा पसंद नहीं आया और आपको भी इसे ज्यादा उम्मीदें नहीं रखनी चाहिए, लेकिन फिर भी इसे एक बार तो देखा ही जा सकता है। अगर आपके पास देखने के लिए कुछ अच्छा है तो इसे स्किप करें। code m के सीजन वन के लिए मेरी तरफ से थ्री स्टार्स। यहाँ हमें इंग्लिश के एफ वर्ड्स बार बार सुनने को मिलते हैं। अगर आपने ये शो देखा है तो कमेंट करके बताएं कि ये आपको कैसा लगा और वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। किसी भी सलाह या सुझाव के लिए कमेंट करना न भूलें। You can also follow me on Twitter, link in the description. मैं हूं NiteshAnand और जल्द मिलूंगा आपसे किसी और वीडियो में। Thank you.